दोस्तों, मैंने रिसेंटली ही अभी samsung का M31s purchase किया है। इसको ख़रीदे मुझे वन मंथ भी नहीं हुआ है अभी, और मुझे इसमें नेटवर्क की प्रॉब्लम होने लगी। स्टार्टिंग के टेन डेज़ तक इसमें नेट बहुत ही अच्छा चल रहा था, लेकिन अभी दस दिन के बाद इसमें मुझे नेट चलाने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। मैं इसमें नेट यूज़ करता था और हर दो मिनट में इसमें नेट चलना बंद हो जाता था। तो उसको ठीक करने के लिए मैं बार बार एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करता था, तो उससे भी मतलब थोड़ी देर नेट चलता था और फिर उसके बाद फिर से वही प्रॉब्लम, फिर से नेट नहीं चलता था। फिर मैंने सोचा कि शायद इस सिम में कुछ प्रॉब्लम होगी, तो मैंने इस सिम को अपने पुराने वाले फ़ोन में लगा के देखा और वहाँ पर मुझे नेट चलाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही थी, नेट की स्पीड भी बहुत अच्छी मिल रही थी। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इस पे नेट के बारे में पढ़ा जाए कि और भी यूज़र्स को इस फ़ोन के साथ प्रॉब्लम हो रही है या नहीं। तो मैंने वहाँ पे देखा कि बहुत सारे यूज़र्स को सेम प्रॉब्लम है, वो लोग भी नेट यूज़ करने में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं और उनका भी नेट हर दो मिनट में बार बार डिस्कनेक्ट हो जा रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाया जाए और अपने सभी व्यूअर्स को बताया जाए कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एम सीरीज़ के सारे प्रॉब्लम्स नेटवर्क के रिलेटेड और उसके सॉल्यूशन के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Technical AK Gyan YouTube channel। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये बिल्कुल भी नहीं है कि सभी यूज़र्स के साथ सेम ही प्रॉब्लम है, कुल मिला के तीन चार प्रॉब्लम है जो सभी यूज़र्स फेस कर रहे हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको उन सभी प्रॉब्लम्स और उनके सॉल्यूशंस के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, पहला प्रॉब्लम ये है कि हो सकता है कि आपके फ़ोन में प्रॉब्लम ना हो, आपके सिम में इशू हो। तो वो चेक करने के लिए आप अपने सिम को एक बार निकाल के देखिएगा और दूसरे फ़ोन में एक बार लगा के देखिएगा। अगर उस फ़ोन में आपको नेट चलाने में प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो हो सकता है कि इस फ़ोन का प्रॉब्लम हो। अगर उस फ़ोन में भी नेट नहीं चल रहा है तो प्रॉब्लम आपके सिम का है। उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको अपने नज़दीकी दुकान में जाके अपने सिम का एक डुप्लीकेट कॉपी लेना होगा। डुप्लीकेट सिम लेने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको अपना आधार कार्ड लेके जाना है दुकान पे और आपको बोलना है कि मुझे इस नंबर का डुप्लीकेट सिम चाहिए और वो आपको चार घंटे में एक्टिवेट करके दे देगा। तो दोस्तों, ये तो हो गया सिम के प्रॉब्लम की बात। अब मैं बताता हूँ कि इस फ़ोन में आप और क्या-क्या इशू फेस कर सकते हैं। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि हो सकता है कि आपने इस फ़ोन में सही APN इंस्टॉल नहीं किया हो या फिर आपके फ़ोन में APN की सेटिंग गड़बड़ हो। तो आप APN की सेटिंग आप चेक कर सकते हैं। अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना होगा आपको इसके लिए और कनेक्शंस में जाना होगा। उसके बाद कनेक्शंस में आपको एक ऑप्शन मिले मोबाइल नेटवर्क।
मोबाइल नेटवर्क में आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम। यहाँ पे आप अपने सिम के हिसाब से APN को इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके फ़ोन में APN ठीक से इंस्टॉल नहीं है तो आप इसको रीसेट भी कर सकते हैं। रीसेट करने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाके आपको एक ऑप्शन मिलेगा जनरल मैनेजमेंट। जनरल मैनेजमेंट में जाना है। जनरल मैनेजमेंट में जाके आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट। रीसेट में जाके आपको नेटवर्क रीसेट कर देना है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको देखिए रीसेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपका वाईफाई, मोबाइल नेटवर्क और ब्लूटूथ, अगर इन तीनों में जो भी प्रॉब्लम है वो यहाँ से आप फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ से रीसेट करने के बाद आपके यहाँ पे जो भी APN setting में गड़बड़ होगी वो फिक्स हो जाएगी। और अगर फिर भी आपका नेट नहीं चल रहा है तो आप अपने नेटवर्क के हिसाब से APN को इंस्टॉल कर सकते हैं। और APN कैसे इंस्टॉल करना है, मैंने उसके लिए एक वीडियो अलग से किया हुआ है। उस वीडियो का लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पे आई के बटन में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके इसको चेक कर सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरे फ़ोन में क्या प्रॉब्लम हुआ था और मैंने इसको कैसे ठीक किया था। दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इस फ़ोन में दो तीन एप्लीकेशंस ऐसे हैं जो पहले से प्री इंस्टॉल्ड है, samsung ने उसको पहले से इंस्टॉल करके दिया हुआ है। तो मैंने क्या किया था कि उन सभी ऐप्स में थोड़ी बहुत सेटिंग्स को मैंने अपने हिसाब से चेंज किया था। अब उन एप्लीकेशंस का नेटवर्क के साथ क्या कनेक्शन है वो तो देखना पड़ेगा, लेकिन हाँ ये बात मैं आपको डेफिनेटली कह सकता हूँ कि मैंने उस सेटिंग्स को चेंज किया था, इसकी वजह से मेरे फ़ोन में प्रॉब्लम हो रहा था। क्योंकि जैसे ही मैंने उन सेटिंग्स को रिवर्ट किया तो मेरे फ़ोन में जितनी भी नेटवर्क की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई और मेरा नेट अच्छे से चलने लगा। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी इंडिया में फौजी ऐप लॉन्च हुआ है और मैंने भी सबकी तरह फौजी गेम को इंस्टॉल किया था। और दोस्तों फौजी गेम में बहुत सारे बग्स हैं, तो मे बी उसकी वजह से कुछ प्रॉब्लम हुआ होगा। तो मैंने फौजी ऐप को अनइंस्टॉल कर दिया। और हाँ, उसके साथ ही मैंने एक और चीज़ की कि मैंने इस फ़ोन में गेम लॉन्चर करके एक सॉफ्टवेयर दिया हुआ है, मैंने उसको इनेबल करके रखा हुआ था। फिर फौजी गेम को अनइंस्टॉल करने के बाद मैंने वो गेम लॉन्चर को डिसेबल कर दिया। तो गेम लॉन्चर को डिसेबल करने के लिए आपको एडवांस सेटिंग में जाना होगा। एडवांस सेटिंग में जाके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा गेम लॉन्चर, इसको मैंने इनेबल करके रखा हुआ था, फिर बाद में मैंने इसको डिसेबल कर दिया। और साथ ही मैंने एक और सेटिंग में चेंज किया था। दोस्तों samsung ने इस फ़ोन में एक और फीचर दिया है कि आप इस फ़ोन को जितनी बार लॉक करके अनलॉक करेंगे आपको नई नई वॉलपेपर देखने को मिलेगा। तो ये फीचर लाता है samsung ग्लांस एप्लीकेशन के साथ कोलैब करके। ये सारे जो फीचर्स हैं वो ग्लांस ही देता है। तो मैं मुझे ये फीचर पसंद नहीं था तो मैंने इसको डिसेबल कर दिया था और इसकी जगह मैंने कोई और लॉक स्क्रीन लगाया था। तो मैं बताता हूँ आपको वहाँ मैंने वो कहाँ से चेंज किया था। उसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना होगा।
सेटिंग में जाके ये लॉक स्क्रीन में जाना होगा। लॉक स्क्रीन में आपको एक ऑप्शन मिलेगा वॉलपेपर सर्विसेज। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे लॉक स्क्रीन के लिए, none, dynamic lock screen, glance on Samsung, Samsung global goals. तो मैंने samsung ऑन ग्लांस जो कि बाय डिफ़ॉल्ट सेट होके आता है, मैंने उसको चेंज करके samsung ग्लोबल गोल्स पे सेट कर दिया था। जब मैंने इसको इस पे सेट कर दिया था तो मेरा नेट हर दो मिनट में डिस्कनेक्ट हो जा रहा था, और जब मैंने ग्लांस ऑन samsung पे इसको सेट किया तो मेरा नेट बिल्कुल ही अच्छा चलने लगा और बहुत ही अच्छी स्पीड भी देने लगा। तो मुझे जहाँ तक एक्सपीरियंस हुआ कि आ, ये दो ही चीज़ का प्रॉब्लम था। पहला कि जो मैंने यहाँ पे लॉक स्क्रीन को चेंज किया था इसकी वजह से प्रॉब्लम था, और दूसरा कि जो मैंने गेम लॉन्चर को इनेबल किया था उसकी वजह से ये प्रॉब्लम मुझे फेस करने को मिला था। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और साथ ही कमेंट करके हमको ये भी बताइएगा कि आपका samsung में प्रॉब्लम क्या है और आपने उसको कैसे सॉल्व किया, ताकि दूसरे यूज़र्स जो है उनको भी थोड़ा हेल्प मिल सके। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।